आज हम बना के लाए हैं बहुत ही टेस्टी और चटपटा, जो कि घर में हर समय अवेलेबल हो, उससे हम बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना के लाए हैं। तो ये देखिए, ये बनाने में बहुत आसान है, खाने में बहुत टेस्टी है फ्रेंड, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आज की रेसिपी है चने का। तो चना खाने के लिए हेल्दी है, तो इसके चना चाट बनाते हैं लोग, घुगनी बनाते हैं अक्सर, ये हम बनाए हैं आज। तो देखिए बनाइए। हेलो फ्रेंड, स्वागत है मेरे चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम चना लिए हैं। तो ये चना हम हमने रात भर के लिए भिगो कर रख दिए थे, सुबह पानी से बढ़िया से धोकर छान लिए हैं। अब क्या करेंगे, इसमें डालेंगे बेसन, छः से सात काली मिर्च साबुत डाल देंगे। और इसके बाद डालेंगे मसाले में, तो ये भुनी हुई जीरा पाउडर है, साथ ही जाएगा कलर के लिए आधी चम्मच हल्दी पाउडर, और ये तीखी के लिए लाल मिर्च पाउडर। तीखी खाते हैं तो डालिए या तो स्किप कर सकते हैं। साथ ही जाएगा एक चम्मच भर के धनिया पाउडर है, काली मिर्च का पाउडर है। अब डालेंगे इसमें प्याज। तो इस तरह से प्याज काट कर एक मीडियम साइज़ का प्याज है, तीन से चार हरी मिर्च बारीक काट के डाल लिए हैं। अब ये डाल लिए हैं सारे। अगर तीखी खाते हैं तो डालिए, या तो हरी मिर्च या एक लाल मिर्च, कोई सा भी एक ये स्किप कर सकते हैं। साथ ही में डाल लेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, ज़रूर से डालिएगा। तो सारे चीज़ को हमने डाल लिए हैं। अब डाल लेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। तो लीजिए सारे चीज़ डाल लिए हैं। अब डालेंगे इसमें एक चम्मच भर के चाट मसाला, इससे बहुत ही टेस्टी चटपटा सा टेस्ट आता है। तो चाट मसाला डालिए, या तो आमचूर है तो आमचूर डाल सकते हैं। तो देखिए डाल लिए हैं। अब सारे चीज़ को करेंगे मिक्स। तो लीजिए सारे चीज़ को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे हल्का सा। उसके बाद हम डालेंगे इसमें चावल का आटा। इससे क्या होता है तो बहुत ही ठंडा होने पर भी बहुत ही क्रिस्पी बना रहता है। तो चावल के आटा ज़रूर से डालिएगा। थोड़ी सी पानी डालकर देखिए मिक्स कर लिए हैं। अब डाल लेंगे इसमें चावल के आटा। तो इसे ज़रूर से डालिएगा। चावल के आटा ऐसे नहीं डालिएगा तो भी काम चलेगा, पर हम डाल लेते हैं इसलिए ताकि ठंडा होने पर भी बहुत अच्छा क्रिस्पी बना रहता है। तो ये डाल लिए हैं डेढ़ चम्मच के करीब। अब इसे भी हम पानी डालकर थोड़ी सी मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा गीला नहीं, ज़्यादा कठिन भी नहीं रखना है। तो ये देखिए इस तरह से पानी ज़रूरत के हिसाब से हम डालते हुए इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा फाइनल लुक, ये हमारा सन गया है। तो देखिए इसी तरह से बिल्कुल रहना चाहिए। इधर हम कढ़ाई चढ़ाए हुए हैं, तेल हमारा बहुत ही बढ़िया से गर्म हो गया है। तो अब एक एक पीस करके इसमें डालेंगे, पहले चेक कर लेंगे। तो ये हमारा बहुत ही बढ़िया से गर्म हुआ है। तो अब इस देखिए इस तरह से एक एक करके हम डाल लेंगे। तो इसमें जितना आएगा उतना हम डाल लेंगे।
तो इसमें बस चार आया है तो चार को हम डाल लिए हैं। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें इसे फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ईजी ये फ्राई हो गया एक तरफ़ से। तो एक तरफ़ हमारा ये गोल्डन ब्राउन यानी कि क्रिस्पी हो गया है तो पलट लेंगे और इसी तरह से दूसरी तरफ़ भी हम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितना इजीली ये घूम रहा है, बिल्कुल भी नहीं चपकता है फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी लगता है तो ट्राई कीजिएगा। अब सारे को देखिए इस तरह से हम पलट लेते हैं, बहुत ही आसानी से पलट भी जाता है। तो चावल के आटा डालने से एक यही फ़ायदा होता है कि बहुत ही इजीली ये पलट जाता है। तो आसानी से ये पलटिए, बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए बातों बात में हमारा एक तरफ से कितना अच्छा कलर आया है। अब दोनों तरफ से हमारा बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो गया है। तो अब क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे एक बाउल में। तो देखिए कितना अच्छा आया है फ्रेंड्स, तो ट्राई कीजिएगा और अपना राय हमें साझा ज़रूर से कीजिएगा कि आज का रेसिपी कैसा लगा है। तो लीजिए सारे को हमने बढ़िया से एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारे को हमने निकाल लिए हैं और बचे हुए पीसेज भी, बचे हुए जो हमारा है बेटर उसे भी इसी तरह से हम बिल्कुल फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स याद दिला देते हैं आज का रेसिपी कैसा लग रहा है। अगर थोड़ा भी अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दे, नीचे दिए गए एक लाइक का बटन है उस पर ज़रूर से क्लिक करें। तो फ्रेंड्स ज़रूर से हमें हमारा वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सपोर्ट कीजिएगा और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये बताया हुआ रेसिपी कैसा लगा है। आप बना के ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी, बहुत ईजिली बनता भी है, बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड। तो ट्राई तो बनता ही है, ज़रूर से कीजिएगा। और बिल्कुल नॉर्मल रेसिपी है जो कि हर कोई ये बना लेते हैं, बहुत आसानी से बनता भी है। तो कोई भी मतलब नया रेसिपी नहीं है, फिर भी हम ये डाल रहे हैं। बहुत ही अच्छा से तरीका बताए हैं, जैसे चावल के आटा और बेसन मिलाकर बनाने से बहुत टेस्टी एंड क्रिस्पी बनता है। तो ट्राई कीजिएगा। बहुत से लोग गेहूँ के आटा डाल देते हैं, इससे क्या होता है कि बाद में बहुत ही मुलायम सा बन जाता है। तो चावल के आटा ना डाल के, गेहूँ के आटे ना डाल के चावल के आटा डालिएगा। तो लीजिए सारे हमारा बहुत ही बढ़िया से हो गया है। तो एक बार तोड़ के दिखाते हैं, देख सकते हैं कितना क्रिस्पी और कितना सुंदर कलर आया है। तो एक बार ऐसे ज़रूर से बनाइएगा और इन्जॉय कीजिएगा, बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा और बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड। तो चलिए एंजॉय कीजिए, फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you.